तो कौन अलो अजगर साहब जी मैं इंसानली भोगा हूँ फरमाया आपको नंबर क्या है इंसान सब आपको नंबर क्या है है अब बना भाई है काल तो नंबर बोले नाइन थ्री नाइन थ्री टू फोर सिक्स फोर डबल वान डबल वान डबल वान डबल वान डबल वान सेवन वान सेवन वान एक दो तिन चार पांच छे साथ नौदस अच्छा आपका नंबर में तलास कर रहा था नंबर मिला नहीं यह फरमाएं हुसाम अलहरमें के अंदर सफ़ा नंबर एटी टू एटी वान और एटी टू के अंदर जो आपके आलहदेश साहब ने एक बात लिखिए उस पर मुझे बात करनी थी उन्होंने लिखा है सफ़ा नंबर एक असी में है फिर तो वो जल्म गुमराही में उसका हाल यहां तक बढ़ा कि अपने एक फत्व में जो उसका मुहरी दस्तखती मैंने अपनी आँख से आँख से देखा आपके आलहादेश बोल रहे हैं जो मुंबई औ गयर में बारहा मारत के छपा साफ लिख गया कि जो अल्लह सुभान हुवत ताला को बिल फैल जुटा माने और स्तस्रीछ करे कि माज़ ल्लह ताला जुट बोला और ये बड़ा आयब उससे सादिर हो चुका तो उसे कुफर बाला इताक गुमराही दर किनार फासिग भी न कहो ये आपके अरत कह रहे हैं कि जो अनी रशीद अमद गंगुई अपने किताब में लिख गया कि जो अल्लह तबारक ताला को नौस बिल फैल जुटा माने या जुट बोलता है बोल गया अब बोलता है मतलब वो उसको गुमराह तो दर किनार फासिग भी न कहेंगे तो उन्होंने का मैंने अपनी आँखों से देखा मुंबई गरम बारहा मारत छपा है तो वो रिसाला या वो इबारत किस किताब में है मुझे वो चाहिए आपके आला जुट बोला है या सच बोला है तो आप इसमें समझने वाली बात आथिए श्राहब जी आला हजरत गोस्ता मुलार में इसमें परमा रहे हैं वो इस अलग कि मैंने बारहा अपने आखों से देखा लोग ऐसी बाते कर रहे हैं मुझे एसी किताब चाहिए एंस्टाम लिखा है ना जी जी उन्होंने लोगों के हवाल लोगों की बात लिखिया ना तो गंगोई साथ लिखिये और नहीं साथ लिखा गंगोई साथ का तो मामिला तरह इसना है कि जो है अल्ला ताला चूंट बोशक्ता है है ना इसा बोला है थारते सर्फ़ार बात करने लगे होंगे उस दो आ. अब ने अमने अपने आखों से देखा सुह है जहिए मतलब गश्यट वनता है यंदिशम उसामे झाल तो कई किताब में आपने देखा बारा तो जायशी बात है गंगोरी साथ के जो पॉलवर थे उनके जो मुझे जैन थे उनके हवाले के लोगों ने नकल होगा नकल किया होगा और उसमें उन्ही की नाखिल की हैशियत ते आला हज़र लिख रहे हैं जी काफिर से दूर की बात है वो खाती भी ना होगा जी बिल्कुल जी उनके लिखा है मैंने बारहा देखा कई किताब में देखा जी तो ये इनसन भई तो आप बताएं जिब आपके आला हज़रत आपके हुसाम अलहरमें जो आपके यहां जो फर्ज अइन फर्ज अइन है और कुरान के बराबर है तो ऐसी किताब में बात लिख गई यार अज़र यासम अपनी तरफ से क्यात ना किया जो कुरान के बराबर है ये सब ये बुख्रिया बात में ना किया मैं जवाब दूँगा ना इंसन भई मेरी बात सुने मुझे आप मेरी बात काट रहे हैं मैं आपकी बात मुकमल सुन रहा हूँ आपकी बात मैं मुकमल सुन रहा है लेकिन आप मेरी बात काट रहे है आप मेरी बात काट रहे है इसे सवाल करें आप मुझसे किसने ने कहा कुरान के बराबर इस तरह करें ना इस तरह बुखलाने से तो लिए सफाय पेस कर सकते हैं आप अस्वारिमुल हिंदिया के अंदर इसमें रिखा हश्मत अलियक खान कादर अरे यार फिरे बीचें बोल रहे हैं इनसान भाई आपको बड़ा मुनासिर बनाकर लाया है अब्दुल्ला शरफी और आप उसकी अधजियां उड़ा रहे हैं उसके आप कम से कम हिम्मत से सुने ना जब मैंने एक मुद्धाव इसके मैं साबित मैं करूंगा आप तो नहीं करेंगे ना इनसान भाई थापित मैं करूंगा आप तो नहीं करेंगे मैं जब किताब का नाम लेरा ओं मुझे किताब का नाम अम सुनकर आप लोग भुखला जाते हैं तो अभी इबारत पड़ूőं क्या क्रूँगा अब यब बंढ़गा अब तुम्हें किताब का नम लिगा और आ एसमत अली खादिरी रजबी लखनवी साहब उसमें लिखा है सफ़ा नमबर 64 के अंदर चौसाम लखरमें किताब ला रईब फी हुदल लिल्मुद्टकीन इस तरह पुरान पाक में है अलिफ लाम्मीम जालिकल किताब ला रईब फी हुदल लिल्मुद्टकीन ते ये आपके अरण का लिखा है किताब ला रईब फी हुदल लिल्मुद्टकीन किताब ला रईब फी हुदल लिल्मुद्टकीन किताब ला रईब फी हुदल लिल्मुद्टकीन तमाम मुसलमानों पर हुसाम लहरम शरीफन के अहकाम का मानना और उनके मताबिक अमल करना शरान फर्द है ठीक है और आगे तुसरा हवाला तिसरा हवाला लिखता हुँ में लिखा है कि जो उसका इंकार करें वो काफिर है अब बताएं इतना जूट लिख गए उसके अंदर कि मैंने अपने आँखों से देखा बारहा थपी है ये बात कि रश्चित मैं कहुंगे ये फत्वा लिखके गया कि अल्ला तबाह आरा को तरकाई जो जूटा है मैं बोलू जी बोले कोई बात काम अल्हारमैन में जो बात लिखी है वो बिल्कुल सही है और स्थरीयत के मकाविश है इसलिए अल्बाय हारमैन शार्वेन ने तो है इसके ओपर अपना मोहर और उसका दिया पत्वा एक उपर लगाया आपके तीन या चार बातर गिलों के ओपर ब्रेक शामी शाहर में लनखोरी शाहर नादोर्ड आप इसलिए इसलिए ठीगे है वो हक है और स्थरीयस ते है कि हाँ शरीयस से वह कुफर के कगार पर क्या कुफर के डल्डल में ब 생裂 के ते इसलिए कुफर का पसवा लगाया गया चलो ठीक है तो इडिकार करने माला ये सही बात है काफिर है ठीक है ठीक है अच्छा अब रही बात आप पहरे हो आला हजरत पे शूत बोला मच्छिर वापस आपको समझा रहा हूँ कि आला हजरत ने इस दौर में मंबरी वगेरा चे जो है मदीना मनवर अर्गिया आते जाते वहां पे हाज दे तो मंबरी वगेरा आते जाते तो उस दोर में महां पे ऊच्छा है परी तारिक किताब़े देखनी हो है ना या सुनी हो अपने कांच ते कि ऐसा लोग लिख रहे हैं कि अगर कोई कहले तो उस दौर कौति अ काफिर ही नहीं बल्करिए उस साहती बिना कहि अजीब हाल है आप इंसन भई आपने बोला कि हो सकता है आलात ने थिका हो सकता है जब इमान और कुफर का मसला हो नहीं सकता यही बात ही है अच्छा मासला जीब। बारहा कई लोगों के मुझे सुना है कई लोगों मुझे वो किताब चाहिए जिसकों ही लिमना हो कुस बास्ता इंहलत ये कहीं लिखा हो या कोई ऐसा लिख सकता है क्योंकि भाई ये सब ऐसा लिखना समझ जाए ये नकेडी गजेरी का ही काम है बतरृ वो अगजर इसा कहे कि मुझे वो किताब चाहिए तो उसमें जिसकों की बात अधे हендी भाई भाई जिसके मासाैलला अब आध ताला तुमि ए अगर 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 आध परकॉलार के तैसे आप बहिMay किताब बता है आपकों से देखा मुझे वो किताब चाहिए तो यह को हैरक वाली बात को ही जाएगी नैंकि ऐसा कहने ओना कोन है भाई यह जी जी अब मैं बोलो इस तरह आपने कहा मैंने आपको कहा आपको कहा है कि अपने आखों से दिखा तो आपने जो है हजरत थामतलाने के मामों का मिसाल दिया कि ऐसी बाते तो आपके आलात के बात को उस बातों से मिसाल देखर कि आपने कहा ऐसी बाते तो फला फला ऐसा हकीर आदमी ही लिख सकता है आपने सही कहा कि जिस तरह आपके आलाद ने लिखा हुसाम अलहरम के अंदर हक्यर आदमी ही लिख सकता है क्योंकि उसका दलील नहीं है हमारी किताब से आप जो बोल रहे हैं बारत किताब से है किताब में है ठीक आपको बोलूगा कहां से बढ़ा आपने किताब देंगे अभी मामी के मतालिक यह मशायख नक्षबंदी किताब है नुर्बखष तवक्र लिख साभी किताब है उसमें उसमें उन्हें लिखा है सफ़ा नंबर 49 के अंदर कि मेरा उसे के सामने हूँ मियास सहाब की बेसानी पर बल पढ़ गए कहते हुए उठ खड़े हुए कि लोग किसी भड़ोए का भी परदा नहीं रिने देता भड़ोए हाँ भड़ोए की बात लिखा है तीक है आपकी किताबे मंबे अनौर दूसरी बात एक बात सुनें एक किताब है आयने अहल सुन्नत मौना अश्रफ आस्व जरालिस साहब किताब है उन्होंने सफ़ा नंबर 147 में लिखा है कि आला हदरत के इस हाकायत के तरदिद में फत्वा मौना भड़ोए है तो आला हदरत के इल्जाम कैसा यानी एक बात कोई अगर कहे कि आला हदरत का या अकीदा है तो आप एक कहेंगे भाई आला था कि इसके खिलाब तो फत्वा है यहाँ मिसाल के तर्भाई कहूंगा कि भी टाजिया आपके आला थारत ने जायज लिखाए तो आप कहेंगे भाई फराफ़ना किताब में उन्हान हराम लिखा है तो उनका फत्वा कैसा जाएगा बास सही है तो इसी तरह यहाँ आएन अहल थानत में लिखा है कि इस हकायत की तरदिद में फत्वा मौझद है तो फिर आला हज़रत पर इल्जाम कैसा तो अब मैं कह रहा हूं किताब लाकाईद फत्वा रस्षिदिया के अंदर सफ़ा नमबर 93 के अंदर हज़रत रशिद गंगु लिखते हैं कि अल्ला ताला की तरह जूट की निजबत सवाल जात बारी ताला अज्जा इसमहु मौसूब बसीफ़त किजब है या नहीं और खुदा ताला जूट बोल सकता है या नहीं और जो सफ़ खुदा ताला को ये समझे कि वो जूट बोलता है वो कैसा है तो जवाब दिया हज़रत ने जात पाक हक ताला जल्ला जलालहू कि पाक मुनज़ा है उससे के मुतसिब बसीफ़त किजब किया जाए माज़ ला ताला उसके कलाम में हरगीज हरगीज सायबा एक किजब का नहीं है किजब का कि धूट बोलना दर किनार अल्लह तबाराग ताला की जात में धूट बोलने का सब्क्ड कोई गुझाईश नहीं थारत ने कहा है और का आगी लिखा थारत फत्वा दिया है तुने गुझाईश नहीं है आगी लिखा हरगीज सायब कुझे है काल अल्लह ताला वो मन अस्दक मिन ल्ला इकीला यह कुरान पार की आयत पेशकी नहीं होने जो सब्स हक ताला की निजबत याकिदा रखे यह जबान से कहे कि वो किजब बोलता है वो कतान काफिर है मलुण है और मुखालिफ पुरान और हदीथ का और इजमाई उम्मत का है वो हर्गिस मुमिन नहीं अल्लाह अम्मा यकूल जालिमून अलूवन कबिरा अल्बत याकिदा अहल इमान का सबका है कि खुदाय ताला ने मिसलि फिराओन वहामान वबी लहब को पुरान में जहन्नमी होने का इर्शाद फरमाया है वो हुप में कत्वी है उसके खिलाब हरगिस हरगिस ना करेगा मगर वो ताला कादिर है इस बात पर कि उनको जन्नत दे दे आजिस नहीं हो गया गादिर है अगर्चे ऐसा अपने अख्तियार से ना करेगा तो हज़रत गंगु है मतलब फत्वा मुझूद है कि जो ऐसा अकिदा रख के ल्ला जुरू बोलता है वो काफिर है, मलुण है और गुरान पाक की इस आयत का मुखालिफ है और अल्ला तबारा को तर्ला जुरू जात के मुझूद है शक्की भी गुण जायस नहीं का ल्ला जुरू बोलता है अजुद बोलता है शक्की तो मैं आईले अब यह वसूल को रखें आप क्या कह रहे है कि आला हजरत का इसके हिकायत के तर्दिद में फत्वा मुझूद है तो आला हजरत पर इल्जाम कैसा तो मैं कह रहा हूँ हजरत गंगोही रहमतुला आले का फत्वा फत्वा रशिदिये में है कि अल्ला तबारा को ताला के मुझालिक शक्कि गुंजा इसनी जुटके मुझालिक अल्ला घुरू बोल सकता है शक्कि गुंजा इसनी यह अकीदा बनाना बहुत दूर की बात है जो ऐसा अकीदा रखे है वो काफिर है मलुण है तो हजरत का तब इसके खिलाब फत्वा मुझूद है तो हजरत पर इल्जाम कैसा यह आपका वसुल है जब हजरत ने फत्वा दे दिया बार बार इनसान भाई जबर दस्त थोपना कि यह आपका अकीदा है आपका अकीदा है अजीब बोलू मैं हाँ बोले बोले लगुझे देवबंदियत और जो बंदि के जो आलिम अलमत है आप लोंके वो तोर पर मुझे ऐसा लगता है कि मेरी एक यास है अफरी तरफ से मेरी एक राय है कि वो काजा और भंग पीजेते साइटी कि वो कुष्ट कूपर बग देते और कुष्ट कूपर का पत्वा देते कि निशन के तोर मेरी ज़ुक कोफ़ 5 जान से नकिता है आप मौझ बदल रहे हैं इनसान भाई ना अब मौझ बदल रहे हैं इनसान भाई आप मौझ बदल ड़ू ड्या में इन सान भाई आपके पास यह मसला नंframe कर रहा है एक हम अपय हम दें का सब्द्जब है। मेरे होला पढ़ना है कुन किसा किताब में है । आप उसे किताब मेरे बारत पुड़ रहा हूं किताब का नाम पढ़ें जबारत पढ़ रहा हूं मैं मेरे बात सुनए मैं मुश्जूर है और माज़रूजी नहीं है हमारे पास किताब भी नहीं है और आप और अची तरीके से जानते हैं आपको मुनाजिर बनाकर लाय झाल आए छिस्पान की वैई थानवी ने बत्बावाद किया कहां पे लिखा है कपने कहां पर देख्या लेना किया भारत बोल ले आप कुताब नहीं क्या देंगा आपके सानवी नानुतुरी गंगोही ने चारों उने कुपर का गुल दस्ता बनाया किस किताब में बताया ना इसका एक निचोड लाकी लग रही है अब उनका अगर पिखले वाला किताब पढ़ो अलमुहंद पढ़ो तो पता लगता है मुहम्मद के बाकोल ये सब काफिर और मुर्तद है अच्छा ठीक है ठीक है देख लेते हैं अब जरा खामोश हो जाएं पूरी बेहोबंदियत की जो है सुरूं से ही जो पूरी जुरियत है वो आज पी नहीं सालों से लगा है आज है वार जगे रूसरा होता है इमाम अह्मद रजा एमाम एहल असुनत जो है पाजली परिली में रहमत नहीं कीछा लगा ही रहता है मैंने आप पहुरा कि Massor लोगों के मिन्यरम को है फैसा किताबों से सुना होगा अब आप जो जोट है जोट है मैंने आपको मिसाल चेता है नाजिन जललाबादी भी नाजीन जलाला जाने इसमंडिया को आदे नाजीन जलाला जाला वाधी रंडी तेहां नहीं चैज़ा वाधी रंडी से नियुद्ध मुरीन नहीं तरफ से बताना कहा लिखा एक ले यार अब अब किताब करना मता दो किताब का नम सफ़ानन, अब लेट बेढ़ा, लेट हो गया, नाजिन जलालबादी सहाम में कहा करने वाला कौन, करने वाला कौन, कि ये सब उसी का है, है ना, कितने में रंडी नही व्गारत सुनकर आख बहूला हो गई, और जो कहा कि ए सिप्भ कि अभी किताब भी किताब किताब घाये थै कहां लिकाये काँ कौनसी किताब भी क्या रहती है तक साफ जितWeek आपको मैं भूकमत परीकी से समझा नहीं समझा नहीं समझा सकते होंगे मैं जवाब दे रहा हूँ मैं जवाब दूँ जवाब दूँ जवाब दूँ आपके बात कही शुरू में कि आपके आकादूर लोग सायद भंग या शराब पीते होंगे इसलिए ऐसी बात लिग गए देखें ये आपकी किताब है सब्य सनाबिल मिर अब्दुल वाहिज बिल से लिगे जवाब बाने जवाब पेसे बात लात लिगareं से बात दूसरी बात ही दूँ आ शराब लाइए और ईतुरान पूर दूसरी बार गयब की बातों का जैसा इल्म रसूल ऑल्लाशनलाशनलम को है आइसा तो हर बच्च बलके पागल हर जानौल और फिर चारुपाई चारुपाई को हासिल है तो यह अईसा जैसा आपके आहला हरत ने लिखा है यह आपने आइसा काम किया जैसा शयतान ने किया मिला दिया उस में हमारी किताb में सिर्फ ऐसा है और आपके आएल जैसा जैसा दोनों लिखा है ठीक है? पहली बात दूसरी बात यह बताएं आपकी किताब अनौर मजहरिया है इसमें शाह अब़ुल्लाई मजहर नहीं हैं वो लिखते हैं सफ़ा नंबर 292 पे कि मौलबी अश्रफ लिठानिवी की हिवज अलिए अईमान की गुस्ताखान अजिबारत आला हदरत इमाम अहमजदा खान बिरल्बी कि ने जब अपने दोस्त मौलान अबदुलबारी फरंगी महली को दिखाई उन्हों ने फरमाया कि मुझे तू उस पर में कुफर नजर नहीं आताा आला हदरत ने एक मिसाल दी फिर भी उन्होंने नहीं नमाना आला हदरत खामुश usted और दोस्ती और मौहबut बरकरार रखी कितने साल तक यह देखेए किताब का नाम है फत्वा मजहरिया सफ़ा नंबर 499 उसमें लिखते हैं मौलाना अब्दुलबारी फरंगी महली को बावजुद आला के उसके उन्होंने एक देवबंदी आलिम की तालुका की रहायत करते हुए तक्फिर से इंकार किया तो आपके आला हज़रत ने उनकी तक्फिर नहीं फरमाई बलकि 1912 इसवी से 1920 इसवी तक यानी आठ साल तक तालुकात काइम रखे कौन आपके आला हज़रत किसके साथ गिसने इंकार कर दी हिफजुल इमान की गुस्ताखी नहीं है उनके दोस्त उसके बाव दोस्ती बरकरार रखी और आप लोग काफिर काफिर कहते हैं आपके आला हज़रत के सामने उन्होंने कही दिया कि गुस्ताखी नहीं है और आपके खामुश होगए नहीं गुस्ताखी नहीं है तो आपके आला हज़रत खामुश होगए ये जामिन जल्लबादी मुतारी किताब है तफसीर लिखा हूँ मुहतरम खारियन किराम आपने मुनाजरा मुनाहिदा फर्मा लिया उम्मीद के आप में एक आखरी आखरी किताब आप पर ये बात अजहर में शम्स होगी हो चुकी कि ये फिर्क दलाईल से इस खदीम यतीम है कि पूरे मुनाजरे में नमाज का एक मसला भी थाबित ना कर सका यहां अगर लिख लिखा है तारीग और रह्मान इस बात पर आखर वक्त तक नप आया तारीब ररहमान ने जो इस तरह भी पिर और रन्वी वाले वाकिया पर किया है उसका जवाब यह है कि वो ते एक बिद़ाटी पिर था कौन लुन पार झाले तजकीरत व रश्रित में मذ्कूर है क्या लिख़ा है कि जामिन अली जलालाबादी बिदाटी पिर था और बिदाती पीर को आप बार बार हमारे लिए मुतबर बना रहे हैं हुज़ज़ज़ज़ बना रहे हमारे लिए हुज़ज़ज़ नहीं है जामिन अलिज जलालाबादी अगर हजरत हकीम अलुमत अश्रफ अली सहाब थानविर नवरा मरकदहू के मामू हो लेकिन थे वो बिदाती बिदाती होने को ऐसे वो गहर मुतबर है मामू होने को मुतबर नहीं है अगर रिष्टेदार से कोई मुतबर होगा एक मिनट सुने इंसानम एक मिनट सुने तो एकरमा रजी बाप का नाम था अबू लहब अबो लहब किसका बाप था? एकरमा रजी तरह उने के वज़े से कि एकरमा रजी तरहने को बतारिपर तनकेर הת生क हो गी? तनकेर करेंगे आप? ऐक सहाबी पर कि तुम्हारा बाप अबो लहब था? ऐतने कहा कि Yakरमा आप मामु जो है पिदसी थे अब बिजती काफिर होता है आपके नसी काफिर होता हैं नहीं करेंगे भाई आप इस तरह बात ना करें अब भी शराफ पिये का आप मुजदी के तरह इस तरह बात क्रराएं क्या बाते किर रहा है चले हाँ बोलें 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 मैंने जो अनुआरे मज़रे का हवाला दिया है मैंने जो फत्वा मज़रे का हवाला दिया है मैंने जो 17 सनाबिल का हवाला दिया है शराप पीता चर्स पीता था भंक पीता था जवाब दें उसका चले जवाब दें हाँ पूर बोलने में नमबर एक है और उनके सामने कोई जूड बोलने वाला ठीकेगा नहीं और उनको इंटर्निसनल एवाट मिलना जे दियो बंदियों को जोड बोलने के लिए आपने अबारत पेश की सभे सनाविल की और नाम दे दिया और उडियों में कि देखो आला अणाये लिकाया आप ने पेस्ट किया सभे सनाविल का और मुसंद बना दिया इमाम-ई-ऽॉद इमाम अहले सुनलत इमाम आइमद आपाज़ा बंद बना आप अबढ़ा अब्दुर पर दोड़ बोल रहे हैं अपने मुझतिती तरह कि मैंने वाग जो भी जोड़ वोड़ ऑन्यानी साफ जोड़ की इंतया है एकसर मशूर तरह जो इनकाली कि नहीं है इसे विए मुकमन एवारत या पूरी वारत इन्याद में अब दूसरा आपने जो बताया पतावे को मजहरी का आपने जो बताया कि अब इन पर दूसरा आप दैएंधान कुछ नहीं है नियुक्त है कि आपके पताये हमिए वारत दूजरा ही कि आपने कहां कि थानुज आपके मामू हो पिज़ती थे खाफिय थे खुलेंशे आपने विला करवा दिया उनका और इन से नाजिम ज़लाबारी को आपने कहां पिज़ती थे खेडिये कोई वाद थे तान्वी साहब मैं शीराब आपको एक निया मिसान देखे हैं कि इसे यकीन ना है तो हल्फुट वालों वो कुट्टा उस्वर से पत्तर हैं अब आप इस बात को सुनकर बहुत सुनकेंगे और कहेंगे किताम लाओ कहानिका है अब हमारी तरह ऐसी तत सुन्नी हजराँ ये बात कहने लगी कि इस आन्वी साब कह रहे हैं कि वो कुट्टा उस्वर से पत्तर हैं और आप तस बोड़ों के मुझे सुनो तो आप घबरा जाओगे कि भाई कहा लिका है किताब कहा लाओ हमें किताब दिखाओ आप घबरा जाओगे है ना उसी तरह आला हजरत ने कहा कि ममुंबई शहर में था और लोग वहाँ ये मज़ूर था कि भाई अगर लाता कोई एक जनला ताला जोड़ हो सकता है तो इसको पर कुम्र का तो पत्व जोड़ो फासिक का भी पत्वा देए लिए फासिक भी नहीं कहा जाएगा ना उसी दवरानों ने कहा किताब लाओ इसमें कुछ सरकारा आला हजरत करना वह जोड़ता है और नहीं कुछ और अब मैं मिशाल देगे आपको समझा जुगा हूँ कि ठानुछ आप कह रहे हैं उ पता और सुर्श से बत्तर हैं वह ती नहीं कम इनलों हुआ हमसी को में करि bagus आई था दॉक तरें किताब स्वक्त नियुक्त के रहे हैं तो फिरेंने किती अ क्याएने आपको अब बोलने बोलत जब जॉर दो गएक उस हे और हमें सारें तो हें recursos सारें कि steht क्या हम कें परत आ हमें हवाला चाहिए है जो मच्छूर है जो मच्छूर रहा हूँ भी ऐगर आप अगर आपको नहीं समझने आएगी तो हम पित दूसी तरिका से आप तो समझाने की पुशिश परेंगे यह अरब नहीं नहीं बात पार पूर जोना की मुझ को चुबाओ अगर अजिसात अब कि कौन सी बात कही आपने हाँ आप पहली बात दिये है आपका आप जो बोल रहे हैं आपकी गुफटगो मेरा सवाल उससे कोई मताबिकत नहीं है मैंने आपको कहा आपके आला तें जुट बोला है कि मैंने अपनी आँखों से देखा बारहा छपी है किताब तो आप उसपर कोई जवाब दे नहीं सके तुसरी बात आपने कही कि सब्ए सेनाबिल की बहुत सारी अबारते जो है गलत है सही नहीं है मौतबर नहीं है हाला के देखें मैंने गलत की बात नहीं कि मैंने का पर अब बात भी तो हघए अ कहिता हजड़ नहीं ओर नहीं हाल्ग पर हाख्ण नहीं हे सुनां आप खामुस हो जाए अब मुझे बोलना दे अबजे बोलना दे अब नेने का हुझत नहीं है सबीय सेनाबिल के अन्दर बहुत से बाते जो हैं हुजज़त नहीं है तो जब हुज़त नहीं गेर मुझे अपनी बारी में जवाब देना है मेरा इसके अंदर आपके आला हज़रत कह रहे हैं कि जानना चाहिए हमारे खांदान में हज़रा सेनदुल महाकिकीन मिर सेयद अब्दुल वाहिज बिलगरामी बहुत साहिब कमाल सक्सियत है बहुत साथ और इस किताब के मुतालिक लिखा है कि हुज़र स्लिल वाहिज ने इस खांद में बशारत दी अल्ला के नभी आले सेलम को पसंद है किया लिखा है बटियत सलफ हुज़त लगलफ सेयदना मौलाना मिर अब्दुब वाहिज भुस्यी जव्य वास्ती बिलगरामी धुद्द सिल्ला सिर्भू ने किताब मुस्तधात तब में मुस्तधात सब्द्द सनाबिस सरीफ तस्रीफ तस्य वर्माई के बारगाह आलम पना हुजूर स्यिदुल मुर्सलीन में मौका इक कुबूल अजीम पर गाकी है मैं आल्ला के नभी ने खुबूल फर्माया और आप कह रहें कि इसके अंदर बहुत सारी बात इं गहर मुत्बर और हुज़त नहीं डाल दी गई तो Allah के नभी आदे से खाब की तोहिन कर रहें हैं अब पहले बात तुस्सिरी बात सुनें सुनें आपने कही की आपके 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 अला चाड़र थानवी ने कया मैं अपने आपको कुत्र सोर से बत्तर समझता हूं देखएं ए हमाला दिया है ये रद शहाब साकी बर वहाब ये खाईब है आप लोग अगसर इस पर इतराज करते रहते हैं तुम्हारे थानवी को ने अपने मुताले कसम खा कर कहा तो ये इस किताब के सफ़ा नंबर 384 पे लिखा है कि बराहे तवाजो अपनी तरफ निजबत किये जाते हैं जो कलिमात उनको सनद बनाकर पेश करना उन्य हुझत बनाना उसे इस्तिद्लाल करना किसी बेदब गुस्ताख या दुश्मन का काम होता है नसान भाई आपको अब्डॉल्ला गुस्ताख बनाने के लिए लेकि आया है बेदब बत्तमिस बनाने के लिए लेकि आया है आपको मुनाज़े आप तो अपने धर्म की धज्जे उड़ा रहा है दूसरी बात है आपने अपने इस इबारत के पड़ी हजरत थानवी के मुटालिक कहा आपने अब फत्वा लगा है इनके उपर मक्तुबात इमाम रब्बानी जिल दौम मुजद अलफ सानी शेख अहमद सरहिंदी फारुकी रहमतुल्ला अलए उन्होंने क्या लिखा है किताब सफ़ा नमबर जिल नमबर दौम सफ़ा नमबर चार सथिर्स में लिखा है ये फकीर अपने जौक से मحسوس करता है कि काफिर फरंगी भी इससे कई मरतबे बहतर है अगर उसकी कोई शक्स दलिल तलब करे तो ये फकिर दलिल पेश करने से आजिस नहीं है नहीं होगा अपने आपको काफिर फरंगी से ये बत्तर और काफिर फरंगी को अपने से कई दर्जा बहतर मान रहे हैं क्या कहेंगे इनको अब बताएं सुर्ष कुत्ता जो होता है ना वो काफिर से बत्तर नहीं है क्यों कि क्यामत के मैदान में इनला तब और आगर दो धाला जब काफिरों को जहन्नें बेज़ देगा और जानवरों को अल्ला मिٹ्ती बना देगा काफिर जखे कर कहेगा सुरह अबस अम्मा पारायम्मा और आखिरे आयत क्या कहा मुझे भी मिट्री बना दिया जाता तो काफिर फरंगी सुर कुट्टे से बहत्तर है और यहां पर हजरत कह रहे हैं अपने आपको काफिर फरंगी से बहत्तर कह रहे हैं और काफिर फरंगी उनसे कही जज़ा बहतर को कह रहे हैं लगाओ उपर हुकम अगर हिम्मत है अगर हक परस्थ है अगर मसल्मान है अगर सुनी अगर जन्नती है आशिक रसुल है अल्लावाले की अगसे अगर महबत रखने वाले हैं देखता हूँ आप में कितने हिम्मत हैं इनसान भाई आप तो बोल रहे हैं कि मेरे पास किताब नहीं मुनासर बना कर लाया है और आप ऐसी बाते कर रहे हैं जिससे देखें दुसरी बात मैंने जिए हवाला दिया आपको अब्दुलबारी फरंगी महल लिगा आपसको जवाब नहीं है उसका आट साल आपके आपके आलादा काफिर बनके रहे यानि अब्दुलबारी फरंगी महल लिग के इनकार करने के बावजुद भी कि हवज़ लिगा कोई गुस्ताखी नहीं है उनसे दोस्ती बरकार रहे है आट साल जो कुफर के सक्कर है काबिर को भी काफिर है यहां तो इनकार कर रहे हैं कि काफिर नहीं है उसके बावजुद दोस्ती बताएं आपके आला हज़रत आट साल तक दो काफिर बनके रहे कोई तौबा नामा है आपके पास जी बोले बोले बिल्कुल मैं अली अजगर हूं जी हम जानते हैं आप ने पहिला तो का कि सबेशनाबिन में आना जो है निगर का उसी किताब में आना ज़स्मीन खुर मिटाया कि जी तो कहा है तो देखिए अजगर कि उसकी जमालत लिए उसके बात कि आज क्यों होना है वो पुरवाती दोर में नहीं होता है या पच्छी तरी किसे जानते हैं कि जान भूचकर अज्यान अगर आप वने को अलगतास जैसे कि गुणियातुत तालब नहीं है कि गुणियातुत तालब कोई किताब नहीं है हाँ एक किताब को एक किताब नहीं तया पाव लुकित इसक्ति वहितम धालिक बपैसन में गुंहीं गुंहाय त कि इसक्णियातु तालब में गुंहाथि दिखाता हो जान पीकाल क्तादाकि बोले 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 तो उसके बात की बात है आला की तालिवें की अधरकारे को ते आजंग से अल्हानों ने अपनी दौर में लिखा और बात में लोगों ने उसमें इलहाग कर दिया ठीज़े अब आप अपने जिहालत का मुझारा करें तो वह आप की ओपर ठीज़े आप कह रहे हैं कि आठ साल एक यह जाना तो नमाद नी पढ़ेंगे मगरिब कि मगरिब क्यजान हो ना पदो है कि अई इन सब्सक्राइब क्यारें यह कि अब्दुल्ला मगरिब के दान हो रहे है नमाद नहीं पड़ेगा चलो देखते हैं अभी क्या है नमाद का भी बता है अवाला जवाब लगी जाना मेरा यह जो आपने किताब से अवालनी कि शुरूआ आपने किया था हुशाम लहार में अब बंदर की तरह कि मार मार की मार मार बार इसे हम यहां पहुंचे आप अब भाग रहा हैं जवाब देरा हुशाम भाई आप अब लिए को यह को गुट्डा उस्वास से बत्तर विए रहा हुए हमने नहीं हम नहीं और झाली को चुछ पसंद पर रहे हैं अपने अब जी जी मार मशाब कर रहें हुशाम लहरम कहां कहां बाग रहे हैं वहां जो कहां मुन्हार को देखा उसका हवाला कुन देगा कि आपका जवाब दे रहा है इसलिए में आपका जवाब दे रहा हुं एक निकाह हुआ उनकी रात को रहा हुआ घृत कि अधिका होता है पहली रात ने जवाब दो जो आपको मुणासरी बनाएं तो ताल्वी बोल रहे हैं अच्छा इंसान भाई एक स्वाल करूं इंसान भारत मैं आपको बता रहा हूं आप पुर्टेंटन में आ रहे हैं और आप इसे गाली गुलोटी बोलूंगा मैं एक बात बोलूंगा इनसान भाई एक स्वाल करूंगा मैं अपने अपने आउंकों से देखा या हमें दिखा होगा इसी तरह हो भी किताब इसी नायाब फिरकी कि नायाब फिरकी किन रहा यहां विभारत रही होगी है और जोबंदी ने निकल किया होगा अच्छा जोबंदी और कुफर किया और जो है और अपने जोबंदी बने हैं तो ठीक कुछ पढ़ लिखकर जोबंदी है तो इल्म से बात करिए अब मैं बोलूँ आपको अच्छी तरह पता होगा कि क्या है अब मैं बोलूँ इनसान भाई इनसान भाई इनसान भाई इनसान एक सवाल इनसान भाई इनसान भाई और आप मसलळ के आला हजरत के बड़े मुनाजर है आप इनसान भाई शरम गापे इन्सान भई किताब का नाम क्या है इन्सान भई किताब का नाम बता कर जाएं और यह बता है क्या शरमगा लिखा हुए वहां पे किया वहाँ पर शर्मगा लिखा हुआ है वालेकुम असलाम, वालेकुम असलाम, आपका निकार फूट गया, इनसान भाई, फून काटे भाका सामें देखें इसे ने इतना बड़ा जुट बोला जिस तरह इसका मुझदिद ने जुट बोला हुसाम अरामी बन किताब के अंदर कि मैंने अपने आँखों से देखा मुंबई के अंदर छापा गया ये किया गया वो किया जिस तरह ये जुट बोल गया उसका मुझादै ये जुर बोल गया जुर बोल गया मैं तो कहते। तुम्हारी पूरी जुर्यत तुम्हारे आलासे लएके अधना तक पलंगे खास से लएके हुजरे तक तुम्हारे यतने हैं बडाईब नियुओ के बृर्यली तक सबको मेरा चलेंज है खबीस और नापाक और मरदूद और कुफर और शिर्किया धरम को हक साबित करने के लिए कितने आला धर्जा का जुट बोल रहा है देखो इस तरह इसका मुझदिद जुट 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 बोल करके खता मुझद ने चला गया इसके जुरूरियत जुट जुट बोल रहा है मैंने इसे कहा था कि तेरा मुझदिद जो ये बात कहे गया यहां पे हुसाम लहरमेन के अंदर के लिखा है उसने कि मुहरी दस्तखती मैंने अपनी आँख से देखा जो मुंबई मुंबई वगयरे में बारहा मारत के छपा रद किया उसका और आँखों से देखा है उसने साफ लिख गया कि जो अल्ला अल्ला सुभाना को बिल फेल जुटा समाने और तस्री करे कि माज़ ल्ला अल्ला जुट बोला और ये बड़ा आएब उससे सादिर हो चुका तो उसे कुफर बाला इता गुमराही दर किनार फासिक भी न कहो इसलिए कि बहुत से इमाम ऐसे कहे चुके हैं जैसे कि उसने कहा और बस नहायत कार ये कि उसने ताविल खता की पताएं सामीन पताएं इतना बड़ा जुट क्यों कर वकुए किस बिकतरब खीच कर लेगा है उसाहुलहरामी पर किताब की अबारत पढ़ रहा हूँ यानि वकुए किस बिकतरब खीच कर लेगा कह रहा है मर्दूद बताएं जबके मैंने फतावा रसीदिया की अबारत पढ़ दी हजरत ने बिल्कुल साफ अपना अकिदा बयान कर दिया है कि अकिदा उन्हों ने लिखा हजरत रसीद अबंद गंगर मतला ले ने कि अल्लह तबारा को ताला के लिए उसके कलाम में हर्गिस हर्गिस शाइब किजब का नहीं है शक्की गुझाई सनी कि अल्लह जूर बोले अकिदा बनाना बहुत जूर की बात है आगे लिखा है जो शक्स हक ताला की निजबते अकिदा रखे या जबान से कहे कि वो किजब बोलता है जुन बोलता है उकतान काफिर है मलून है या हज़रत अलशी जबन गंगुमत लाले की अबारत है अकिदा है उनका और मुखारी कौरान और आजिफ का उजमाय उम्मे उम्मत का है वो हर्गीज हर्गीज मू敏ं नहीं हज़रत कह रहे हैं मूमिन नहीं काफिर हो जो लो ज़ा लिल्ला के मताखिर अकिदा रखे बब छब जब अथर्दित कर दी हज़रत का फत्वा आ गया तो हज़रत पर इल्जाम कैसा और यही वसूल आएन एहल सुन्त के अंदर अबू कलिम सिद्धिक फानी और मुफ्ती डाक्टर मुफ्ती मुछम्मद असरफ आसिब जलाली दोनों की ताइज सुदा किताब आएन एहल सुन्त में लिखा हुआ है सफ़ा नंबर 147 के अंदर कि और आएला हज़रत का इस हकायत के तरदिद में फत्वा मुझूद है तो आएला हज़रत पर इल्जाम कैसा मैं तो वही कहता हूँ तुम्हारा वसूल तो हम तुमें पेस करते हैं कि जब हज़रत गंगुहिर अमतुलाले का फत्वा तुम्हारी इस गिस बयानी जूटे इल्जाम के लिए है कि तुम कहतो उनका अकिदा है जूट बलता है ल्ला तो हज़रत के फत्वा है जो जूट बले जो असा अकिदार के काफिर है वो और अल्ला के मतालिए शक्र करना वाला काफिर है कि जो शक्र आल्ला जूट बलता है तो हज़रत का फत्वा जब है तो हज़रत पर इल्जाम कैसा लेकिन चुके तुम्हें लोग अंदे हो चुका ल्ला तुम्हें अंदा बना दी है तुम्हारी बसारत और बसारत अल्य नहीं सब्सेल्ब कर चुगा है तुम देख सकते हो कोई याबारत ना तुम समझ सकते हो ला तामल अबसार वलाकिन तामल गुल sûле लाटी फिस्दूर लाकिन तामल अँखे अन्डे नहीं है बलके तुम्हारे दिल के अंदर जो तुम्हारे सीने में जो आँखें वो अंधे हैं तामल खुलूब ल्लती फिसुदूर तुम्हारा वो दिल अंधा है और कुछ नहीं है तुम अंधे हो अंधे हो अल्ला कह रहा है सामीन देखें मैं क्या पूछ रहा हूँ वो ये क्या क्या बहाना बाते कह रहा है और किसे रुस्वा हुआ हुआ और मुझे बोलना है नाग मत कटा नाग खुद कटा रहा है और वो जिसको अब्दुल्ला अश्रफी उसको बना कर लाए मुनाजिर इनसान रजा को मुनाजर वो सिखा रहा है उसके तालिवी वो सिखा रहा है उसको मुनाजर बना कर लाया किताब का नाम क्या है कि जख रहा है कि रिस्वा हो रहा है उसका मुनाजर तो कम सक नाम बता दें नाम बता दिया और ऐसा मनासर बना कर रहा है बोल रहा है मेरे पास किताब नहीं है और मुझे बोल रहा है मैं ना कटा रहा हूँ ना खुद कटा गया किताब उसके पास नहीं यह उलान कर दिया उसने ना खुद कटा गया गुझा तो ताली भी कह रहा है और मुझे कह रहा है मैं ना कटा रहा हूँ हद है तुम्हारी जिहारत की